हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज की वीडियो में मैं आप लोगों को Financial Accounting यानी कि वित्तीय लेखांकन की MCQ सॉल्व करवाऊंगी। इससे पहले मैंने Business Statistics के MCQ सॉल्व करवाए हैं, उसकी playlist आपको, उनके वीडियोस की playlist आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वीडियो के, आप वहां पर जाकर के उन्हें चेक कर सकते हैं। इसके अलावा डिटेल वीडियो भी अगर आपको चाहिए है Business Statistics से रिलेटेड तो भी वो आपको उसकी playlist भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जा कर के चेक कर सकते हैं। तो आज की वीडियोज़ में हम Financial Accounting के MCQ सॉल्व करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन है, which of the following accounts is a personal account. निम्नांकित में से कौन सा खाता एक वैयक्तिक खाता है? फर्स्ट है आपका ड्राइंग अकाउंट, आहरण खाता, bank account, prepaid rent account यानी कि पूर्वदत्त किराया खाता, या, या फिर ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी। तो आपने पढ़ा होगा कि आपके जो अकाउंट्स होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। पहला आपका हो जाता है पर्सनल अकाउंट, दूसरा होता है नॉमिनल और तीसरा होता है आपका रियल अकाउंट होता है। तो पर्सनल अकाउंट भी आप में भी आपके तीन तरह के अकाउंट्स आते हैं, एक स्वाभाविक वाला हो जाता है, एक कृत्रिम व्यक्तियों के होता है और तीसरा आपका प्रतिनिधि करने वाले खाते होते हैं। तो यहाँ पर जो तीनों आपके दे रखे हैं, ड्राइंग अकाउंट, बैंक अकाउंट और प्रीपेड रेंट अकाउंट, ये तीनों ही आपके पर्सनल अकाउंट्स हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Raja and Ram were partners sharing profits and losses in the ratio three is to one. Ashok was admitted into the firm for one fourth share in the profit. What will be the new ratio? यानी कि राजा और राम क्या थे, आपके साझेदार थे और वो जो लाभ हानि का विभाजन करते थे, बांटते थे, थ्री अनुपात एक में बांटते थे। अशोक एक नया साझेदार फर्म में शामिल हुआ, कितने भाग के लिए? वन फोर्थ भाग के लिए। आपको क्या निकालना है अब? नया लाभ हानि अनुपात हमको अब निकालना है। तो आइए देखिए अब हम इसे कैसे निकालते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि जो नया साझेदार हमारा आ रहा है, नया पार्टनर आ रहा है, उसके आने के बाद जो पहले के दो आपके राजा और राम पार्टनर हैं उनके लिए कितना प्रॉफिट रह जाता है। यहाँ पर टोटल प्रॉफिट वन मान करके हम जो हमारा अशोक है उसका लाभ का हिस्सा निकाल देंगे। वन फोर्थ भाग उसका जब निकालेंगे तो हमारे पास ये शेष कितना आएगा, थ्री फोर्थ बचेगा, जो कि हमारे राजा और राम दोनों के लिए लाभ का हिस्सा होगा। अब हमें ये देखना है कि इस थ्री फोर्थ में राजा का कितना भाग है। तो पहले पुराना जो अनुपात आपका दे रखा था तीन अनुपात एक, उसमें से हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो राजा का भाग निकल के कितना आएगा आपका नाइन, नाइन अपॉन सिक्सटीन। उसके बाद इसी तरह से हम राम का भी भाग निकाल लेंगे तो निकल के आएगा थ्री अपॉन सिक्सटीन। उसके बाद जो नया आपका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आएगा वो आएगा nine is to three is to four. तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन ए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, gross profit is equal to, यानी कि सकल लाभ बराबर होता है। तो ग्रॉस प्रॉफिट किसके बराबर होता है आपका, sales minus cost of goods sold. तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, double entry system was propounded by, यानी कि दोहरा लेखा प्रणाली का प्रतिपादन किसने किया था? कार्टर ने, पिकल्स ने, माल्थस ने या लुकस पैसियोली ने? तो आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी, लुकस पैसियोली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अकाउंट्स डू नॉट रिकॉर्ड, यानी कि खातों में दर्ज नहीं होता है। लाभ और हानि, दायित्व, कर्मचारियों की संख्या और संपत्ति। तो जब आपने अकाउंट्स बनाए होंगे तो आपने ध्यान दिया होगा वहाँ पर कर्मचारियों की संख्या को हम नहीं दिखाते हैं, किसी भी रिकॉर्ड में नहीं लिखा जाता है अकाउंट्स बनाते टाइम। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, कर्मचारियों की संख्या। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आर्थिक चिट्ठा आपका दर्शाता है। आपने आर्थिक चिट्ठा बैलेंस शीट बनाई होगी तो देखा होगा एक साइड हम एसेट रखते हैं, एक साइड हम लायबिलिटी दिखाते हैं। तो आर्थिक चिट्ठा आपका क्या दर्शाता है? केवल संपत्ति की स्थिति, केवल दायित्व की स्थिति, नगद की स्थिति या वित्तीय स्थिति। तो जो आर्थिक चिट्ठा होता है वो आपका वित्तीय स्थिति को दर्शाता है, यानी कि करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, suspense account is shown in, यानी कि उचंत खाता दर्शाया जाता है। व्यापारिक खाते में, लाभानी खाते में, आर्थिक चिट्ठे में या कहीं भी दर्शाया नहीं जाता है। तो जब आप ट्रायल बैलेंस पढ़ रहे थे तो वहाँ पर आपने देखा होगा अगर दोनों साइड का टोटल इक्वल नहीं आ रहा होता है तो वहाँ पर जिस साइड में भी हमारी कमी होती है उस साइड में हम सस्पेंस अकाउंट खोल लेते हैं। तो वही सस्पेंस अकाउंट को हम कहाँ पर दिखाते हैं? तो उसे हम बैलेंस शीट में दिखाते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the details of assets and liabilities are, यानी कि संपत्ति एवं दायित्व का विवरण होता है। आर्थिक चिट्ठा, तलपट, व्यापारिक खाता या फिर लाभानी खाता। जो आपका आर्थिक चिट्ठा होता है उसमें संपत्ति एवं दायित्वों का विवरण होता है। तलपट में ट्रायल बैलेंस में आपकी अंकगणितीय शुद्धियों की जांच की जाती है कि जो भी आपने लेके रखे हैं, एंट्रीज की हैं, वो करेक्ट हैं या नहीं है। जो आपका ट्रेडिंग अकाउंट यानी कि व्यापारिक खाता होता है उससे हम ग्रॉस प्रॉफिट निकालते हैं, और जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यानी कि लाभानी खाता होता है उससे हमारा नेट प्रॉफिट निकल के आता है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा? Option A, balance sheet. Next question क्या है आपका, अनअर्न्ड इनकम अकाउंट इज, यानी कि अनार्जित आय लेखा है। एसेट है, लायबिलिटी है, इनकम है या एक्सपेंडिचर है। तो जो आपकी अनअर्न्ड इनकम होती है वो होती है आपकी लायबिलिटी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, sale of furniture by a furniture dealer for cash is debited to, यानी कि फर्नीचर व्यापारी द्वारा की गई फर्नीचर की नकद बिक्री को डेबिट किया जाता है। कैश अकाउंट में, सेल्स अकाउंट में, फर्नीचर अकाउंट में या फिर नन ऑफ द अबव। तो इसकी जो जनरल एंट्री होगी वो होगी आपकी cash account debit to sales account. तो इसका आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि कैश अकाउंट।
लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, आप लोग को इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताना है कि a journal entry in which two or more accounts are debited or credited is known as, यानी कि जब दो एंट्रीज एक साथ की जाती हैं डेबिट या क्रेडिट में तो उसको हम क्या कहते हैं। तो इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा जिससे कि जो भी मैं वीडियो डालूँ आप तक पहुँच सके, और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.